ओम लिखने पढ़ने और सुनने में एक सरल सा सब्द लगता है। लेकिन ओम अपने आप में एक वतनतो पुहपसले मंतर है। ओम का उच्चरन से अपने आसपास सकरत्तक शकती का संचार होता है। ओम का उच्चरन मात्र से इनसान की जीवन की कई समस्या का समाधन बाण जाता है और ओम का सही प्रयोग से जीवन का सभी समस्या का समाधन किया जा सकता है दुनिया में बहुत सारे लोग ओम का उच्चरन तो करता है लेकिन सही तरीक से नहीं करता तो चलिए इस वीडियो में देखते हैं ओम उच्चरन का सही तरीक है ओम उच्चरन करते समय अपने रीड की हड़ी को सिधा रखे वीडियो में दिखाई यही पुस्चर पे बैठके ओम का उच्चरन करे कम से कम 108 बार ओम का उच्चरन करे ओम का उच्चरन करते समय अपने ध्यान को दो आईभरू के बीच रखना है और दो आईभरू के बीच मे एक जोती का उनभूब करना है ओम का उच्चरन आपको लगातर करना है ऐसा नहीं हो कि दो दिन की फिर चार दिन छोड़ दिये एक दिन की फिर पांच दिन छोड़ दिये ऐसे नहीं आपको लगातर ओम का उच्चरन करना है सही तरीके से उम का उच्चरन करने से तना भर महल में भी सांती का महसूश किया जा सकता है